और पप्पू यादव इन दिनों कांग्रेस पार्टी में चले गए हैं। उनकी जन अधिकार पार्टी जो थी वो पार्टी कांग्रेस में विलय हो चुका है। और पप्पू यादव शायद ही बिहार का कोई ऐसा थाना होगा जिस थाने क्षेत्र में कोई घटना को लेकर मदद पहुंचाने नहीं गए होंगे। पप्पू यादव तमाम थाने क्षेत्रों में, तमाम जिलों में बिहार के घूमते रहते हैं। और पप्पू यादव इन दिनों पुर्णिया और प्रणाम पुर्णिया के नाम से एक कार्यक्रम चला रहे हैं और इसी कार्यक्रम के तहत एक भव्य रैली किए थे, जिस रैली में लाखों लाख की संख्या में लोगों को जुटा दिए थे। इस भीड़ को देख कांग्रेस को झुकना पड़ गया और फिर लालू यादव का कॉल आया और लालू प्रसाद यादव के पास पहुंचे पप्पू यादव। वहां से पूरी राजनीति को सेट किया गया। उसके बाद वो सीधे एरोप्लेन पकड़े और दिल्ली पहुंच गए, यानी कि केंद्र की राजनीति में उनकी जो उथल पुथल थी वो शुरू हो गई। और जब वहां पे पहुंचे तो अटेंडम उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाया, जहां पे अपनी पार्टी के विलय की सूचना उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे दे दिया। अब सोचिए कि बिहार में कांग्रेस की क्या स्थिति है और इस स्थिति के बावजूद पप्पू यादव कांग्रेस का दामन थाम लिए, ये एक सबसे अपने आप में बड़ी बात है। और पप्पू यादव जैसे ही कांग्रेस में गए, उनकी पार्टी के लोग और बिहार के लोगों ने ये बात लिखना शुरू कर दिया कि अब कांग्रेस इतनी मजबूत हो जाएगी बिहार में कि शायद भाजपा का नींद उड़ा कर रख देगी। अब सोचिए कि पप्पू यादव जिस प्रकार से जन अधिकार पार्टी के तहत पूरे बिहार में भ्रमण करते थे, लेकिन अब वो अपना पार्टी को कांग्रेस में विलय कर लिए, तो सोचिए कि जन अधिकार पार्टी तो खत्म, लेकिन अब कांग्रेस में अपना एक बड़ा चेहरा बनाने के लिए पप्पू यादव तैयार है। तो सोचिए कि पूरे बिहार का भ्रमण करेंगे तो क्या से क्या होगा, वो किसके लिए होगा? कांग्रेस पार्टी के लिए। और कांग्रेस पार्टी को इससे सबसे बड़ा फायदा पहुंचने वाला है, जिसका असर अब कुछ दिनों में आप लोगों को दिखना शुरू हो जाएगा। यानी कि अब कोई भाजपा से फरियाएगा तो वो पप्पू यादव है। अब सोचिए कि जो बिहार लेवल पर सीमित पार्टी थी जन अधिकार पार्टी, उस पार्टी को अब विलय कांग्रेस यानी कि अब केंद्रीय पार्टी में किया गया और पूरे भारत भर की अब सुर्खियां जो है वो पप्पू यादव बटोरेंगे। और कहीं ना कहीं आप लोगों को ये बात सुनकर सोचने पे मजबूर हो गया होगा कि आखिरकार ये पप्पू यादव कांग्रेस में विलय क्यों कर लिए। इतनी अच्छी उनकी पार्टी थी, तमाम जगहों पे मदद कर रहे थे, उनको कांग्रेस के सामने झुकना क्यों पड़ा। अब सोचिए कि पप्पू यादव जो है वो समाजवाद विचारधारा के है और लगातार पप्पू यादव भाजपा के खिलाफ बोलते आए और भाजपा के खिलाफ लड़ते आए। ऐसे स्थिति में पप्पू यादव भाजपा में कभी नहीं जा सकते हैं। और, और पप्पू यादव ने यह फैसला लिया कि क्यों नहीं हम लोग एक साथ लड़के और फिर ये मोदी और भाजपा सरकार को हटा दे। ये पप्पू यादव के माइंड में चल रहा था। इसी प्रकार से मजबूती को लेकर पप्पू यादव ने एक सबसे बड़ा भीड़ बुलाया और उस भीड़ में लाखों लाख की संख्या में प्रणाम पुर्णिया नाम से एक रैली चलाई गई, उसमें लोग पहुंचे। इस रैली को देखकर पटना से लेकर दिल्ली तक राजनीतिक पार्टियां हिल गई कि आखिरकार सीमांचल कोसी के लोगों ने पप्पू यादव के साथ क्यों चल रहे हैं। और ऐसे स्थिति में पप्पू यादव भी सोचा कि अकेले से अच्छा है कि क्यों नहीं हम कांग्रेस इस संघर्ष के जो पैटर्न पे चल रही है उस पैटर्न के पीछे पीछे हम भी चले और देश को मजबूत बनाए, जिसको लेकर पप्पू यादव ने इस फैसले को अपने आप में सही साबित कर लिया और कहीं ना कहीं लेकर सीधा दिल्ली उड़ गए। और दिल्ली पहुंचते ही उन्होंने कांग्रेस के बड़े नेताओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें यह बात की जानकारी दी कि आज से हम और जब तक जीवन चलेगा तब तक हमारा परिवार और हम कांग्रेस के साथ ही रहेंगे। अब सोचिए कि अब कांग्रेस के लिए जो अपना जीवन को समर्पित करने के लिए तैयार है, वो शख्स, वो पप्पू यादव क्या कांग्रेस को बिहार में मजबूत नहीं बनाएंगे? क्या भाजपा को कांग्रेस की डर और भय दिखाकर पूरे जगहों पे अपने विपक्षी की भूमिका नहीं निभाएंगे? ये समय जो है आप लोगों को बताएगा और कहीं ना कहीं ये आप लोग सोच रहे होंगे कि सच में जो हमने कहा वो सच सही साबित होगा। और कहीं ना कहीं लोगों के माइंड में जो चल रहा था कि सीटों को लेकर ये समझौता कर लिए, एक सीट को लेकर उनको लगा कि हम हार जाएंगे, जिसको लेकर भाजपा आ, जो है कि वाहवाही लूट लेगी, जिसको कारण जिसको लेकर हम जो है कांग्रेस के साथ चले जाते हैं, तो ऐसा नहीं है। उन्होंने देश की चिंता जताई और देश की चिंता को लेकर पप्पू यादव ने कांग्रेस का दामन थामा। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं, प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मेरा नाम कैफी है, Bihar Wale Kaifi पर मुझे देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।